हाय दोस्तों itech में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज का ये वीडियो उन लोगों के लिए काफ़ी यूजफुल होने वाला है जो गांव से हैं, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसी एंड्रॉइड ऐप के बारे में जिसकी मदद से आप अपने घर का मेजरमेंट निकाल सकते हैं, अपने घर को नाप सकते हैं। आसान भाषा में कहूँ तो आप ये पता लगा सकते हैं कि आपका घर एक्चुअल कितने स्क्वायर मीटर में या फिर कितने स्क्वायर फीट में बना हुआ है। और जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि अगर आप गाँव से हैं तो आपकी अगर ज़मीन जायदाद है, खेत खलियान है, तो आप ये भी पता लगा सकते हैं कि आपके खेत एक्चुअल कितनी साइज़ के हैं, यानी कि आप ये जान सकते हैं कि आपके खेत कितने एकर्स के हैं, कितने स्क्वायर मीटर के हैं, या फिर हम कहें कि कितने स्क्वायर फीट में फैले हुए हैं। इस ऐप का यूज़ आप कई तरीके से कर सकते हैं, जैसे कि अगर आप अपने खेत के आसपास तारों की फेंसिंग बनाने का सोच रहे हैं तो आप इस ऐप की मदद से ये पता लगा सकते हैं कि एक्चुअल में जो तार की फेंसिंग होगी वो कितनी लंबी बनेगी, कितने स्क्वायर मीटर की बनेगी। साथ साथ में अगर आप अपने गांव में कोई ग्राउंड बना रहे हैं क्रिकेट खेलने के लिए या फिर कोई और स्पोर्ट खेलने के लिए, तो आप उसका भी मेजरमेंट निकाल सकते हैं। यानी कि आप कह सकते हैं कि भाई देखो यहाँ से यहाँ तक का इतना स्क्वायर फीट हुआ तो यहाँ से भी यहाँ तक इतना स्क्वायर फीट होना चाहिए। इसके साथ साथ अगर आपके घर के आसपास कोई बिल्डिंग बन रही है या फिर कोई स्कूल बन रही है, कोई कॉलेज बन रही है या फिर कोई हॉस्पिटल बन रहा है, तो आप उसका भी पता लगा सकते हैं कि वो हॉस्पिटल, वो बिल्डिंग, वो स्कूल कितने स्क्वायर मीटर में बन रही है। तो काफ़ी यूज़फुल ऐप है उन लोगों के लिए जो जानना चाहते हैं कि उनका घर, उनकी ज़मीन, उनके खेत कितने स्क्वायर फीट या फिर कितने स्क्वायर मीटर में फैले हुए हैं। तो चलिए मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करता हूँ, फटाफट से हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम इरफान और आप देख रहे हैं itech. वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यहाँ पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और खास करके इस नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए, क्योंकि अगर ये ऑन होगा ना तो जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूंगा तो एग्जैक्ट उसी टाइम पे उस वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा और सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएंगे।
तो सबसे पहले आपको एक ऐप इंस्टॉल करनी होगी जिसकी लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और जगह डायरेक्ट आप इस ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं। ऐप को इंस्टॉल करने के बाद सिंपल है, आप इस ऐप को ओपन कीजिए। ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो सिंपल है, आपको यहाँ पर टैप करना है। जैसे आप यहाँ पर टैप करेंगे तो शायद आपको एक ऐड जो है वो दिखाई देगी, तो आप इस क्रॉस वाले बटन पर क्लिक करके इसे कैंसिल कर दीजिए। इसके बाद आपके स्मार्टफोन में एक मैप ओपन हो जाएगा और ये मैप वहीं का ही होगा जहां पर आप रहते हैं, चाहे आप गांव में रहते हो या फिर शहर में। इसके बाद आपको उस लोकेशन को ढूंढना होगा जिस लोकेशन का आप नाप निकालना चाहते हैं, मेजरमेंट करना चाहते हैं, चाहे वो आपका घर हो या फिर आपका खेत। तो चलिए अब मैं आपको किसी एक खेत का मेजरमेंट निकाल के दिखा देता हूं कि कैसे आप किसी खेत का मेजरमेंट निकाल सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कई सारे खेत हैं। तो सबसे पहले आप अपने खेत को थोड़ा सा जूम कर लीजिए, लाइक कुछ इस तरह से, ताकि आप उसे अच्छे से देख पाएँ। इसके बाद सिंपल आपको यहाँ पर एक बटन मिल जाएगा, तो आप यहाँ पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, जिसमें सबसे पहले आपको ऑप्शन दिखाई देगा डिस्टेंस का, जिसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। फिलहाल अभी हम बात करने वाले हैं एरिया के बारे में। तो सिंपल है, आपको सेकंड वाले बटन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर दो ऑप्शन दिखाई देंगे, जिसमें सबसे पहला होगा वॉकिंग और दूसरा होगा मैन्युअली। तो सिंपल आपको मैन्युअली पर टैप करना है। टैप करने के बाद ये सारे ऑप्शन यहाँ से चले जाएंगे लाइक कुछ इस तरह से। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा ध्यान देना है, आपको अपने खेत के किसी भी कोने पर टैप करना है लाइक कुछ इस तरह से, और इसके बाद दूसरे कोने पर, और इसके बाद तीसरे कोने पर, या फिर उसके हाफ। इसी तरह से आपको टैप कर करके अपने पूरे खेत को कवर करना है। अगर आपका खेत थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा है तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं, आप यहाँ पर पॉइंट टू पॉइंट जो है वो इसे कवर कर सकते हैं। इसके बाद आप देख सकते हैं ऊपर इसका जो है वो पूरा का पूरा मेजरमेंट आ चुका है। आप देख सकते हैं कि ये खेत जो है वो कितने यार्ड का है। अगर आप इसकी यूनिट को चेंज करना चाहते हैं, यानी कि आप ये जानना चाहते हैं कि भाई आपका खेत कितने एकड़ का है, तो आप यहाँ पर क्लिक करके एकड़ पर क्लिक कीजिए, तो आप ये जान पाएंगे कि भाई आपका खेत जो है वो कितने एकड़ का है। इसी तरह से अगर आप ये जानना चाहते हैं कि आपका खेत जो है वो कितने हेक्टर का है, तो आप ये भी यहाँ से जान सकते हैं। तो इसी तरह से आप स्क्वायर फीट का भी जो है वो हिसाब निकाल सकते हैं, स्क्वायर मीटर का भी जो है वो हिसाब निकाल सकते हैं। तो है ना कमाल के ऐप। अब हम बात करेंगे यहाँ पर डिस्टेंस की कि आपके खेत के एक कोने से लेकर दूसरे कोने की कितनी दूरी है, उन दोनों के बीच में कितना डिस्टेंस है। तो इसके लिए सिंपल आपको इस पहले वाले बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको मैन्युअली पे क्लिक करना है और इसके बाद सिंपल है आपको टैप करना है। तो आप अपने खेत के एक कोने से लेकर दूसरे कोने तक का पॉइंट बना लीजिए और आपको पता चल जाएगा कि उन दोनों के बीच में कितनी दूरी है। इसी तरह से ही आप अपने गाँव के या फिर शहर के किसी भी ग्राउंड का मेजरमेंट निकाल सकते हैं। आप पता लगा सकते हैं कि भाई इस पॉइंट से इस पॉइंट की दूरी कितनी है, कितने मीटर है या फिर कितने फुट है। उसके लिए आपको सिंपल है बस यहाँ पर टैप करके उसे कन्वर्ट ही करना होगा। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने उन सभी दोस्तों को जो गांव में रहते हैं, क्योंकि उनके लिए ये ऐप काफ़ी यूजफुल हो सकती है। और अगर आगे भी आप ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको डेली नए नए वीडियो मिलते रहेंगे। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा दोस्तों। Take care, bye.